हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का एक नए और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो आज के वीडियो में मैं आपको हेयर black hair करने का एक बहुत ही नेचुरल सा तरीका बताने वाली हूँ। इसके लिए हमें क्या यूज़ करना है पूरा वीडियो देखिएगा। अगर आप भी सफ़ेद बालों से तंग आ गए हैं और कोई केमिकल वाली डाई आप लगा रहे हैं जिसके साथ कि आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो रही है और भी कई कई सारी जो है स्किन प्रॉब्लम हो जाती हैं जो कि हम केमिकल यूज़ करते हैं, तो आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स आइए वीडियो शुरू करते हैं और वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। तो हमें क्या चाहिए, एक हमें beetroot चाहिए, ये देखिए। तो एक हमने beetroot लेना है और इसमें जो हमने जो indigo powder लेना है, मेन इंग्रेडिएंट जो हमारा है वो बीट beetroot और दोनों आप मेन ही समझ लीजिए, दोनों के बिना जो है हमारा ये जो है पेस्ट जो तैयार नहीं होगा। अगर हम अकेला indigo powder लगाते हैं ना, उससे कभी भी आप मान लीजिए उससे कभी भी आपके बाल जो हैं ब्लैक नहीं होंगे। ये बिल्कुल झूठ है कि indigo powder लगा के आपके बाल काले हो जाएंगे। अकेला indigo powder कभी भी काम नहीं करता। या तो उससे पहले आपको हिना लगानी पड़ती है। अगर आप हिना नहीं लगाना चाहते, एक बार में ही अपने बालों को काला रंग देना चाहते हो तो आपने beetroot का इस्तेमाल करना है। तो आपको मैं पूरा बताऊंगी, आप वीडियो पूरा देखिएगा। तो देखिए हमने beetroot को जो है कद्दूकस कर लेना है। तो ये मैंने इसको ये ऐसे आपने ग्रेट कर लेना है और जितना आपको चाहिए अपने बालों के हिसाब से आप ले सकते हो। और आप यकीन मानिए कि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप अपने बालों के पे अप्लाई करोगे ना, आपको खुद पता चल जाएगा। आपने क्या करना है, ये देखो, आपने ये नहीं करना कि इसका रस निकालना है। रस निकालने के लिए तो इसका बहुत थोड़ा सा रस निकलेगा, इतना ज़्यादा नहीं निकलेगा। तो आपने क्या करना है, ये देखो पानी में इसको पानी डाल के थोड़ा सा ना अच्छे से मसल लेना अपने हाथों से, क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा जो है कलर निकलता है। तो एक बार निकाल के आप छान के ना फिर आपके आप इसको फिर से मसल सकते हो। और फ्रेंड जो बच जाएगा ना उसको भी आप फेंकिए मत, उसको आपने क्या करना है, सुखा लेना है। और जब आपके पास थोड़ा ज़्यादा इकट्ठा हो जाए, आप उसको मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बना के आप रख सकते हो। और कभी भी अपने बालों पे जब अप्लाई करना हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हो पाउडर को। तो ये देखिए जितना भी अपने आपके बालों के लिए चाहिए उतना आप indigo powder ले लीजिए। और बाकी आपने बिल्कुल भी नॉर्मल पानी में इसको नहीं घोलना है। जो हमने beetroot का पानी तैयार किया था ना, उसी के बीच में ही हमने इसको घोलना है। तो indigo powder का तो सभी को पता है, इसे नील पत्ती के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो कलर होता है ना, एक्चुअली में नीला कलर होता है। तो नीले में अगर हम ये लाल कलर मिला देंगे ना beetroot का, तो ये ब्लैक कलर बन जाएगा। तो ये देखिए स्मूथ सा पेस्ट हमने तैयार कर लेना है।
और इसका कलर एकदम से नेचुरल ब्लैक आएगा। आपके हेयर जो है ना, आप जब अप्लाई करोगे फिर आपको पता चलेगा। तो ये जो मेरा बच गया ना, इसको मैं सुखा लूँगी और बाद में इसका जो है पाउडर बना लूँगी। तो जब भी कभी मैंने लगाना है तो ये देखिए, ये आपको मैं दिखा रही हूँ। मेरे हस्बैंड ने एक्चुअली पहले मेहंदी लगाई थी काफ़ी टाइम पहले, लेकिन बीच में से अभी देखो आपको वाइट हेयर दिख रहे हैं ना। तो आपने क्या करना, बिल्कुल भी मेहंदी वगैरह नहीं लगानी है। ये काफ़ी टाइम पहले इन्होंने लगाई थी, लेकिन इस बार जो है indigo powder ही मैंने beetroot के साथ जो है बालों पे अप्लाई किया है। तो पहले देख लीजिए कि ऐसा इसका बालों का कलर है और बाद में मैं आपको दिखाऊंगी, बिल्कुल नेचुरल ब्लैक सा कलर आएगा। तो आप जब अपने बालों पे ट्राई करोगे ना, आपको फिर पता चलेगा। तो आपने ज़रूर ट्राई करना है और कोई भी केमिकल अपने बालों पे अगर आप यूज़ कर रहे हो, अप्लाई कर रहे हो, तो उसको बिल्कुल आप बंद कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी आम हार्मफुल होते हैं ये जो केमिकल होते हैं। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं उससे। ये है कि हम फटाफट तो हमारा ये बाल जो है काले हो जाते हैं, लेकिन बहुत सारी बाद में जो है, बाद में काफ़ी सारी दिक्कत हमें आती है। तो ये देखिए, अब हमने अच्छे से मैंने बालों को पूरा कवर कर दिया है। और आपने कलर indigo powder लगाने के बाद आपने अपने बालों को अच्छे से शावर कैप लेकर अपने बालों को आप अच्छे से कवर कर दीजिए। और इसको आपने ना ये नहीं करना कि आधा घंटा छोड़ना, आधा घंटा में इतने जल्दी बाल जो हैं नेचुरल इससे ब्लैक नहीं होंगे। तो पूरा मैंने डेढ़ घंटा छोड़ा था, तो डेढ़ घंटे बाद देख लीजिए ऐसा कलर आ जाता है। ये देखो थोड़ी शाइनिंग शाइनिंग जी आ, आ रही है ना, थोड़ा नीला नीला सा लग रहा है आपको। तो ये बहुत ही, अब मैं बालों को धो के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, तो बिल्कुल सा देखो नेचुरल सा कलर आया है, बिल्कुल ब्लैक कलर, कोई भी बाल आपको सफ़ेद नज़र नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो रेमेडी है बहुत ही इफ़ेक्टिव है, आपने ज़रूर ट्राई करनी है। और जब आप ट्राई करोगे ना तो अपने बालों पे अप्लाई करोगे तो अपने आप आपको पता चल जाएगा। और आप मुझे कमेंट करके फिर ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये रेमेडी। पहले आप यूज़ ज़रूर कीजिएगा, फिर मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये। अब आपको दो बार कोई झंझट नहीं पड़ेगा, पहले मेहंदी लगानी पड़ेगी फिर indigo powder. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही।